नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN news. वक्त हो चला है इंटरनेशनल खबरों का। अवैध रूप से घुसने, कागजों के फर्जीवाड़े और वर्कपरमिट खत्म होने के बावजूद जमे रहने की वजह से दुनिया भर में पाकिस्तानी नागरिकों को बेइज्जत किया जा रहा है और उन्हें जबरन उनके मुल्क में भेजा जा रहा है। 2015 से अब तक हर दिन औसतन दो सौ तिरासी पाकिस्तानी नागरिकों को निकाला जा रहा है। 2015 से अब तक 138 देशों द्वारा छह लाख अठारह हजार आठ सौ सतहत्तर पाकिस्तानियों को वापस भेज दिया गया है। पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स में इसे विदेशों में मौजूद पाकिस्तानी दूतावासों की नाकामी को जिम्मेदार बताया गया है। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एफआईए ने भी कहा है कि विदेशों में पाकिस्तानी मिशनों की ओर से इन्हें सही मदद नहीं दी गई, जिसकी वजह से हाल के दिनों में डिपोर्ट किए जाने वालों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है। कुल डिपोर्ट किए गए लोगों में से बहत्तर फीसदी Saudi Arab, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Iran और तुर्की जैसे देशों में से हैं, जिनका पाकिस्तान के साथ दोस्ताना रवैया है। कुल बावन फीसदी लोग केवल सऊदी अरब से ही वापस भेज दिए गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक पिछले छह साल में सऊदी ने तीन लाख इक्कीस हजार पाँच सौ नब्बे पाकिस्तानियों को वापसी का रास्ता दिखाया है, यानी औसतन हर दिन एक सौ सैंतालीस लोग। सऊदी अरब ने 2015 में इकसठ हजार चार सौ तीन पाकिस्तानियों को वापस भेजा, तो 2016 में सत्तावन हजार चार सौ सात, 2017 में तिरपन हजार सात सौ छत्तीस, 2018 में पचास हजार नौ सौ चवालीस, 2019 में अड़तीस हजार चार सौ सत्तर और 2020 में उन्नीस हजार तीन सौ तैंतीस लोगों को सऊदी से निकाला गया है। यूएई ने पिछले छह साल में तिरपन हजार छह सौ उनचास पाकिस्तानियों को निकाला है। ईरान ने एक लाख छत्तीस हजार नौ सौ तीस पाकिस्तानियों को वापस भेजा है। तेहरान ने सत्ताईस हजार इक्यावन अवैध प्रवासियों को पाकिस्तानी सीमा पर अधिकारियों के हवाले किया है। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN news के साथ।